उत्तरकाशी टनल में फंसे मजदूरों को निकालने के लिए लगातार दिन रात मेहनत हो रही है और ऑगर मशीन से ह्यूम पाइप करीब 48 मीटर तक सेट कर दिया गया है। इसके साथ ही दूसरे प्लान पर भी लगातार टीम काम कर रही है। वर्टिकल ड्रिलिंग के लिए मशीन टनल साइट पर पहुँच चुकी है और देर शाम तक मशीन इंस्टॉल हो जाएगी। मैनेजमेंट से हरी झंडी मिलते ही देर रात मशीनें काम करना शुरू कर देंगी और इस मशीन के जरिए चौरासी मीटर की वर्टिकल ड्रिलिंग होगी, जिससे मजदूरों को रेस्क्यू किया जाएगा। इस ड्रिलिंग के लिए एसजेवीएनएल को काम दिया गया है।
रेस्क्यू का काम लगातार जारी है, लेकिन अब जिस तरीके से एक कुछ बाधाएँ भी देखने को मिल रही है, क्योंकि जो हॉरिजॉन्टल जब हम वहां से जा रहे थे तो कुछ बाधाएँ भी मिल रही हैं और अब उम्मीदें ये जताई जा रही है कि ऊपर से हम वर्टिकल भी नीचे जा सकते हैं। कुछ मशीनें यहाँ पहुंच चुकी हैं। हमारे साथ एसजेवीएनएल के अधिकारी हैं जिन्होंने ये वर्टिकल पूरा प्लान तैयार किया है। सर, किस तरीके का ये तैयार प्लान है और क्या कुछ आप लोगों की तैयारी है?
देखिए, यहाँ जो भी अथॉरिटीज लगी हैं, सभी हम लोगों ने जो प्लान किए हैं, डिफरेंट प्लान्स कर रखे हैं ऑलरेडी, जो आप लोगों को पहले भी हम बता चुके हैं। तो उसमें एसजेवीएनएल का जो एक वर्टिकल रेस्क्यू टनल बनाने का जो प्लान है, 1.25 डाया, 1.2 मीटर डाया का जो हमारे को वर्टिकल ड्रिल करना है, उसके लिए जो मशीन्स चाहिए थी,
उसकी रेडीनेस है हमारी, वो है मोबिलाइजेशन के लिए स्टार्ट है, वो स्टार्ट
रेडीनेस है, मोबिलाइजेशन के लिए साइट के लिए हम ले जा रहे हैं, तो साइट के लिए ले जा रहे हैं। दूसरी बैकअप जो मशीन्स हैं वो भी हमारी यहाँ पे पहुंच चुकी हैं।
रोड पे खड़ी है,
हमारे को कल से डायरेक्शन दी है कि आप अपनी मशीन को रेडी करके रखिए। आपको ये सामने दिख रही है ये मशीन कि रेडी है, ठीक है।
रेडी है बिल्कुल।
इसके दो पार्ट जो हैं, एक पार्ट ये अभी अपने आप मूव करती हुई ऊपर जाएगी, ठीक है। दूसरे इसका जो होता है एक टैली होती है, वो ऊपर कैली बोलते हैं, वो ऊपर ही साइड पे जो है वो असेंबल होगी।
कैली बोल
तो यहाँ से ये आधे पौने घंटे में ऊपर पहुंचने में टाइम लगेगा। जैसे हमारे को यहाँ से ग्राउंड क्लियरेंस मिलेगी, पुलिस वालों से हम लोगों ने बात कर रखी है कि जैसे हमारे को क्लियरेंस मिलेगी तो हमारे को रोड की क्लियरेंस देते हुए हम इसको ऊपर ले जाएंगे और ऊपर इसको जो है वो विद इन वन आवर्स के बीच में इसको जो वो वहाँ पे हम इंस्टॉल कर देंगे। एंड then further जैसे डायरेक्शन मिलती है कि आप स्टार्ट कीजिए वन पॉइंट टू मीटर डाया का जो वर्टिकल हमारा ये शाफ्ट बनना है एस्केप टनल, जिससे सारे अंदर जो ट्रैप्ड है हमारे भाई लोग जो हैं उनको हम निकालने का प्रोसेस उसके बाद ही कर पाएंगे, जैसे हमारी 88 मीटर अप्रोक्सीमेटली जो वर्टिकल डेप्थ है उसको एक्सकेवेट करने के बाद ही।
बिल्कुल सर, सर प्लेटफॉर्म भी तैयार किया जा रहा था, क्या प्लेटफॉर्म वो तैयार हो गया है सर?
प्लेटफॉर्म सारा तैयार है, सब कुछ रेडीनेस है। जैसे ही मशीन पहुंचेगी एक घंटे के अंदर ड्रिलिंग स्टार्ट हो जाएगी।
रोड, रोड की क्लियरेंस ईच एंड
और सर अगर
पहले भी हो चुकी।
एवरीथिंग है सारी, जो अब वो हमारे इनको मैकेनिक ने जो ड्राइवर्स हैं वो सारे चेक कर चुके हैं कल। और इसके साथ बीआरओ भी हमारे सपोर्ट के चक्कर में पड़ी है कि यस कहीं अगर रोड में ड्यूरिंग ट्रांसपोर्ट में ऊपर पॉइंट के लिए, तब जो है वो ये जरूरत पड़ जाएगी।
सर, क्योंकि जिस तरीके से एक रॉक है, रॉक में क्या कुछ उसमें जो हम ड्रिलिंग जब नीचे को करेंगे, क्या उसकी रॉक की पूरी
सारा स्टेटस सारा स्टेटस चेक हो चुका है, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ड्रिलिंग जब करेंगे, ठीक है, ओके।
हम, हम कब तक सर, कितने दिन, दिनों में हम नीचे अगर रॉकिंग स्टार्ट करते हैं?
ये हो जाएगी हमारी चार से पाँच दिन का टोटल हमने रेस्क्यू का अपना शेड्यूल दे रखा हुआ है, उसको हम स्क्यूज करने की बात करेंगे और हो जाएगी।
टोटल पाँच, हमने चार से पाँच दिन दिए हैं,
ये थे ये ये थे एसजेएमएल के जो अधिकारी हमारे साथ, जिनका साफ तौर पे कहना है कि वर्टिकल ड्रिलिंग का काम ये लोग करेंगे और अगर सब इनको जैसे ही यहाँ से हरी झंडी मिलती है तो चार से पांच दिन का ये पूरा प्लान इन्होंने तैयार करके दे रखा है और चार से पांच दिन बाद ये उन मजदूरों तक पहुंच जाएंगे जहां जिस जहां से रेस्क्यू अभियान शुरू होना है।
और इसके पास पहुंच जाएंगे।
कैमरा सहयोगी संदीप के साथ में सत्येंद्र बटवाल, News18 सिलक्यारा टनल।
तो उत्तरकाशी में हुए टनल हादसे के बाद से लगातार रेस्क्यू जारी है और कभी भी टीम की ओर से गुड न्यूज मिल सकती है, मगर दुआओं का दौर भी लगातार जारी है। चिन्यालीसौड़ से स्थानीय महिलाएं सिलक्यारा टनल पहुंची और मजदूरों के सकुशल बाहर निकलने की प्रार्थना की है।
सिलक्यारा tunnel rescue operation लगातार जारी है। आज तेरहवां दिन है। बड़ी संख्या में आपको बता दें कि एजेंसीज जहां पर लगातार काम कर रही हैं, वहीं पर स्थानीय लोग भी भगवान से प्रार्थना कर रहे हैं कि मजदूर जल्द बाहर आएं। हमारे साथ बातचीत करने के लिए चिन्यालीसौड़ से यहां पर कुछ महिलाएं पहुंची हैं, वो हमारे साथ हैं। मैडम, महिलाओं को आ, क्या लगा आपको कि आप गांव से यहां पर आई हैं?
हाँ, हमको ऐसा लग रहा कि मजदूर बाहर आए, बड़ी ये, ये, से।
भगवान से आप प्रार्थना कर रही हैं?
भगवान से प्रार्थना करके बाहर आ जाए।
क्या लगा, दुख हो रहा था जब ये फंस गए थे?
दुख हो रहा हमको, दुख हो रहा हमको।
आप गांव से पैदल चलकर आई हैं?
चल कर आए।
क्या क्या देखने के लिए आई हैं?
और उनको देखने के लिए आए कि बच जाए, वहाँ से बाहर आ जाए।
सर, आप भी आए हैं, परिवार के साथ आए हैं, क्या लग रहा था, क्या जानकारियां मिल रही थी आपको?
सर, जानकारी तो ये है कि यहाँ पे चालीस पैंतालीस आदमी फंस रखे हैं। हम लोगों ने भी सोचा चलो यहाँ पे देखने चलते हैं, तो बस हमारी यही है कि सब लोग बच जाएं बस।
मैडम, आप भी आई हैं, ये गांव गांव में गांव में भी चर्चा हो रही है कि यहाँ पर मजदूर फंसे हुए हैं?
हाँ भैया, सारा ही हो रही है चर्चा तो। पूरी सब यही कह रहे कि बाहर निकल जाना चाहिए उन्हें, आज तक बहुत दिन हो गए, अभी तक उन्हें बाहर नहीं निकाला गया।
क्या लोग, गांव के लोग क्या कह रहे हैं? तेरहवां दिन है आज, अब आप क्या भगवान से प्रार्थना कर रही हैं, दुआ कर रही हैं?
हाँ जी, आज निकल जाना चाहिए उन लोगों को बाहर।
क्या लगता है अगर कोई व्यक्ति अपने घर में इतने दिन कैद रहे तो उसके सामने दिक्कत होती है, यहाँ पर टनल में इकतालीस मजदूर तेरह दिन से फंसे हुए हैं।
हाँ भैया,
दुख हो रहा है आपको?
हाँ।
क्या भगवान से क्या प्रार्थना कर रहे हैं?
प्रार्थना बाहर आ जाए। भगवान से ये प्रार्थना कर रहे कि जल्दी जल्दी से जल्दी से बाहर निकाला जाए।
आप क्या कहेंगी? मजदूरों को बाहर आना चाहिए।
हाँ हाँ जी।
सरकार और एजेंसियाँ काम कर रही हैं, आपको लग रहा है बेहतर काम हो रहा है?
हाँ जी हाँ।
आप क्या कह रही हैं?
बेहतर काम हो रहा बाहर निकाले उनको जल्दी से जल्दी।
सही सलामत बाहर निकल जाए अपने घर पहुँच जाए बस।
सही।
मजदूर अपने घर पहुँचने चाहिए।
हाँ हाँ।
उनके परिवार के लोग भी यहाँ पर आए हुए हैं, किसी से कुछ बात हुई या कोई संपर्क हुआ आपका?
नहीं नहीं, हमारा कोई संपर्क नहीं हुआ जी।
क्या?
कोई परवाह नहीं हमारी पर हम ये चाहना बस भगवान से प्रार्थना करना कि बाहर रह जाओ।
तो देखिए, ये स्थानीय महिलाएँ हैं चिन्यालीसौड़ की, जो यहाँ पर भगवान से प्रार्थना कर रही हैं, यहाँ पर पहुँची हुई हैं और ये चाहती हैं कि मजदूर सकुशल बाहर जल्द आए। कैमरामैन रविंद्र के साथ अनुपम मिश्रा, News18 सिलक्यारा, उत्तरकाशी।
और चलिए इसी बीच एक बड़ी खबर आपको बता दें कि टनल पहुँचे हैं केंद्रीय मंत्री वीके सिंह और रेस्क्यू ऑपरेशन का उन्होंने जायजा लिया है। कल आपने देखा था जैसे ही यहाँ पर मंत्री वीके सिंह पहुँचे और उनकी तरफ से रेस्क्यू ऑपरेशन का जायजा लिया गया था। आज को लेकर ये कहा जा रहा है कि आज और ज्यादा बेहतर तरीके से रेस्क्यू को शुरू किया गया है। कुछ हर्डल्स आए थे, कुछ परेशानियां आई थी, आ, लेकिन अब सभी बाधाओं को दूर करते हुए एक बार फिर से काम शुरू हुआ है। तो ऐसे में माना जा रहा है कि बहुत जल्द अब ये काम पूरा होगा। लेकिन उससे पहले आ, ये तस्वीर आप देखिए, मंत्री वीके सिंह जब एक बार फिर से आज टनल पहुँचे और रेस्क्यू ऑपरेशन का जायजा लिया। सीधा रुख करते हैं ग्राउंड जीरो से अनुपम मिश्रा हमारे साथ जुड़े हुए हैं। अनुपम, लगातार अधिकारियों का भी आना जाना वहां पर लगा होगा। मंत्री जी वीके सिंह कल पहुँचे हुए थे, आज एक बार फिर से पहुँचे और कह सकते हैं कि पूरे तरीके से हर अपडेट दी जा रही है कि कितना काम हुआ और कितना और वक्त लग सकता है, क्योंकि हर कोई इस वक्त यही जानना चाहता है कब मजदूर बाहर निकलेंगे। आपको कोई लेटेस्ट अपडेट मिला हो?
देखिए शीनम, सबसे बड़ी बात यह है कि अगर इस पूरे ऑपरेशन को देखा जाए, तेरहवां दिन है, तो चाहे उत्तराखंड की सरकार हो या केंद्र की सरकार हो, जिस तरीके से मजदूर इस टनल के अंदर हौसला बनाए हुए हैं, ऐसे में कहा जाता है कि जब टीम का लीडर ही हौसला बना के रखेगा तो पूरी टीम का हौसला मजबूत होता है। और शायद इसीलिए उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर धामी उत्तराखंड में ही कैंप किए हुए हैं और केंद्रीय मंत्री वीके सिंह भी यहाँ पर लगातार कैंप किए हुए हैं। और अब से थोड़ी देर बाद आपको बता दें कि केंद्रीय मंत्री वीके सिंह जब बाहर निकलेंगे, वो मीडिया से क्या जानकारियां देते हैं, क्या साझा करते हैं, यहाँ पर देखना होगा। लेकिन आपको बताएँ कि इसी टनल में, सिलक्यारा की टनल में अब से थोड़ी देर पहले, कुछ ही मिनट पहले जो है केंद्रीय मंत्री वीके सिंह अंदर गए हैं और जो जानकारी हमें सूत्रों के हवाले से मिल रही है कि जिस तरीके से जो रेस्क्यू ऑपरेशन है वो अंतिम दौर में है, क्योंकि अब जिस तरीके से जो रुकावटें थी वो पूरी तरह से बता रहे थे भास्कर खुलवे भी कि वो खत्म हो गई हैं। अब जो 10 से 12 मीटर की दूरी है और जिसमें पाइप को डाला जाना है उसका ऑगर मशीन के जरिए, तो वो प्रक्रिया कुछ ही देर में अगर शुरू होनी होगी तो शायद उसको देखने के लिए केंद्रीय मंत्री वीके सिंह वहां पर पहुँचे होंगे। और इस दौरान क्योंकि अब जो वक्त हो रहा है वो खाना पहुंचाने का भी वक्त है। साढ़े बारह पौने एक बजे के आसपास जो है मजदूरों को खाना पहुंचाया जाता है, तो उस दौरान मजदूरों से कम्युनिकेशन भी होता है, बातचीत भी होती है। क्योंकि कल हमने देखा था जब उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर धामी यहाँ पर पहुंचे थे, तब उन्होंने यहाँ पर मजदूरों से बातचीत की थी। तो माना यह जा रहा है कि मजदूरों को हौसला देने के लिए और उनको कहने के लिए कि जल्द ही आप बाहर आने वाले हैं, उनसे बातचीत करने के लिए केंद्रीय मंत्री वीके सिंह वहां पर अंदर गए हैं टनल में। और साथ ही साथ मैनुअली जो काम हो रहा है, जो कटिंग का मैनुअली काम हो रहा है, उसके लिए कुछ उपकरण भी यहाँ पर थोड़ी देर पहले पहुंचाए गए थे। तो इससे भी आप अंदाजा लगा सकती हैं कि आ, सरकार के स्तर पे किस तरीके से तमाम चीजें हो रही हैं। आईजी गढ़वाल रेंज के एस नगलियाल जी भी यहाँ पर आए हुए हैं, वो बता रहे थे कि किस तरीके से आ, बाकी जो इंतजामात हैं इस रेस्क्यू ऑपरेशन के पूरे होने के बाद उसके लिए क्या व्यवस्थाएं की जा रही हैं, उसके लिए भी जिम्मेदारी यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूट कर दी गई है। शीनम, अब सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह है कि जब यहाँ पर जो अवरोध थे और जो कटिंग का काम था वो पूरा हो जाएगा, मैनुअली जब सारी चीजें हो जाएंगी, उसके बाद जब दो पाइप यहाँ पर इंसर्ट करने हैं ऑगर मशीन के जरिए, और साथ ही साथ एक मशीन हम चाहेंगे दिखाएं, यहाँ पर ये मशीन अंदर देखिए जो सिक्योरिटी जोन है वहां पर ला करके रखी गई है, क्योंकि एक वर्टिकल जो ड्रिलिंग है उसकी भी तैयारी यहां पर पूरी कर ली गई है और उसके लिए बाकायदा ये मशीन यहां पर लाकर रखी गई है ताकि जब वर्टिकल ड्रिलिंग का काम पैरेलल वे में शुरू किया जाए, यानी कि प्लान बी के तहत काम शुरू किया जाए, तो उसके लिए भी अब तैयारियां पूरी कर ली गई हैं। क्योंकि आ, माना यह जा रहा है कि आ, एक पैरेलल प्लान बी पर भी काम लगातार चलता रहे। और जो जानकारी हमें अंदर से अभी इस वक्त निकल करके सामने आई है कि केंद्रीय मंत्री वीके सिंह ने वहां पर जो लोग, वहां पर जो एजेंसीज के लोग हैं उनसे वो बातचीत कर रहे हैं और तमाम जानकारियां, तमाम फीडबैक उनसे वो ले रहे हैं। और जैसा बताया जा रहा है कि अब से कुछ देर के बाद जब मैनुअल कटिंग का काम पूरा होगा, क्योंकि लगातार सुबह से ही मैनुअल कटिंग का काम चल रहा है, भास्कर खुलवे भी इस बात को बता रहे थे, तो जब मैनुअल कटिंग का काम पूरा हो जाएगा तो उसके बाद ऑस्कर मशीन से पाइप इंसर्ट करने का काम शुरू होगा। तो ये सबसे बड़ी खबर है News18 पर इस वक्त की कि अब से थोड़ी देर बाद जब मैनुअली कटिंग का काम पूरा होगा, उसके बाद ऑगर मशीन से पाइप इंसर्ट किए जाएंगे, तो शायद इसीलिए वीके सिंह यहां पर पहुंचे हैं और अंदर दोपहर के लंच के पैकेट्स जब लंच के सामान को जब अंदर मजदूर।
बिल्कुल अनुपम, फिलहाल आपको रोकना चाहूंगी। इस वक्त एक बड़ी जानकारी दर्शकों को दे दें कि पीएम मोदी ने रेस्क्यू की एक बार फिर से जानकारी ली है। लगातार वो सीएम धामी से अपडेट ले रहे हैं, लगातार उन्हें कॉल कर पूछ रहे हैं मजदूरों का हालचाल और साथ ही साथ रेस्क्यू ऑपरेशन को लेकर अपडेट ले रहे हैं। और पीएम मोदी की तरफ से एक बार फिर से रेस्क्यू की जानकारी ली गई है और ये पूछा गया है कि कितना रेस्क्यू पूरा हुआ, क्योंकि माना यह जा रहा था कि कल ही मजदूर बाहर आ जाएंगे, लेकिन जो हर्डल बीच में आ रखे हैं, जो रास्ते में कठिनाइयां आ रही हैं, बाधाएं आ रही हैं, जिसमें सरिया भी बीच में आ गया था, सरिये का एक झुंड आ गया था, तो इन सभी चीजों से कैसे निपटा जा रहा है इसे लेकर जानकारी ली है पीएम मोदी ने सीएम पुष्कर सिंह धामी से। अनुपम लगातार जुड़े हुए हैं हमारे साथ। अनुपम, जैसा कि आप थोड़ी देर पहले जिक्र भी कर रहे थे कि केंद्र और राज्य स्तर की सभी एजेंसियां, हर हर कोई पूरी कोशिश कर रहा है कि जल्द से जल्द ये रेस्क्यू ऑपरेशन पूरा हो। खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लगातार नजर बनाए हुए हैं, लगातार उनसे सीएम धामी से अपडेट लिया जा रहा है।
देखिए शीनम, सबसे बड़ी बात यह है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी शुरुआत से ही आपको याद होगा कि जब जिस तरीके से आ, जब से ये मजदूर अंदर फंसे हुए हैं उसके बाद से उत्तराखंड सरकार के स्तर पर जो चीजें होनी थी उसके बाद केंद्र सरकार की तरफ से चाहे जो तमाम एजेंसीज हों, तमाम फोर्सेज हों, उनका डिप्लॉयमेंट रहा हो या जो अत्याधुनिक मशीनें हैं जिनका प्रयोग यहाँ पर इस रेस्क्यू ऑपरेशन को सफल बनाने के लिए किया जा रहा है, तो प्रधानमंत्री लगातार उन सब चीजों को लेकर के उत्तराखंड की सरकार को या पुष्कर धामी से लगातार इस बात का फीडबैक ले रहे थे कि क्या प्रोग्रेस है। और देखिए जब बीच बीच में जो दिक्कतें आई या चुनौतियां आई उनसे भी यहाँ पर निपटा गया है। और सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह है कि आपको ऐसे यहाँ पर हम लगातार पिछले कई दिनों से यहाँ पर हैं, जब हम देख रहे हैं कि बहुत सारे विदेशी एक्सपर्ट्स यहाँ पर हैं, बहुत सारे जो है एजेंसीज के बहुत अनुभवी टीम यहाँ पर मौजूद है। यानी कि आप ये समझिए कि इस रेस्क्यू ऑपरेशन को सफल बनाने के लिए प्रधानमंत्री की खुद की नजर है, जो पीएमओ के सलाहकार हैं वो यहाँ पर पहुंचे हैं, तमाम जो अधिकारी हैं वो यहाँ पर मौजूद हैं। पूर्व में जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से जुड़े या उनके कामकाज को देखते रहे हैं वो लोग भी यहाँ पर पहुंच रहे हैं। अलग अलग राज्यों से जो एक्सपर्ट्स टीम है वो यहाँ पर पहुंच रही है। तो शीनम, इसी से आप अंदाजा लगा सकती हैं। और खुद पुष्कर धामी जो कि उत्तराखंड के मुख्यमंत्री हैं वो लगातार जब भी यहाँ पर तीन बार आ चुके हैं, वो लगातार मुख्यमंत्री को अपडेट दे रहे हैं कि जो एजेंसीज काम कर रही हैं उनके द्वारा। और देखिए एक टीम यहाँ पर फिर अंदर जाती हुई, जो टीम यहाँ पर आई है वो उसके सदस्य यहाँ पर अंदर जा रहे हैं और यहाँ पर जो तमाम अधिकारी हैं वो यहाँ से अंदर जा रहे हैं। और ये एक तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं भास्कर खुलबे जो कि अभी बाहर आए थे और उन्होंने अब वो ने केंद्रीय मंत्री वीके सिंह ने उनको यहाँ पर बुलाया है। अब वो अंदर जाते हुए भास्कर खुलबे की तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं। केंद्रीय मंत्री वीके सिंह क्योंकि टनल के अंदर हैं और अब भास्कर खुलबे यहाँ पर अंदर जा रहे हैं। एक्सक्लूसिव तस्वीर इस वक्त हम दिखा रहे हैं। भास्कर खुलबे जो कि इस वक्त अंदर जा रहे हैं, उनको केंद्रीय मंत्री वीके सिंह अंदर हैं और उनको अंदर बुलाया गया है। उनके पास फोन आया और उसके बाद भास्कर खुलबे यहां से अंदर के लिए जाते हुए तमाम एसडीआरएफ और एनडीआरएफ के जवान, वो तस्वीर देखिए भास्कर खुलबे की, टनल के अंदर अब वो एंट्री लेने जा रहे हैं। वीके सिंह क्योंकि अंदर हैं वो वहां पर जानकारियां बात कर रहे हैं। और यहां पर आप देखिए तस्वीर दिखा रहे हैं हम, कैमरामैन रविंद्र से कहेंगे टनल की तस्वीर दिखाएं जरा। भास्कर खुलबे अंदर एंट्री करते हुए टनल के अंदर, वो देखिए तस्वीर।
और ये भास्कर खुलबे की तस्वीर जो टनल के अंदर यहाँ पर एंट्री कर रहे हैं, वो दृश्य हमने आपको दिखाया। भास्कर खुलबे देखिए गेट पर है टनल के, वो तस्वीर हम दिखा रहे हैं टनल के गेट पर भास्कर खुलबे और के अंदर जाते हुए वो तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं भास्कर खुलबे की। टनल के अंदर उन्होंने एंट्री ली है भास्कर खुलबे ने, वो दृश्य हमने आपको दिखाया। तो सबसे महत्वपूर्ण यही है शीनम की जिस तरीके से पूरा मामला चल रहा है, जिस तरीके से पूरा रेस्क्यू ऑपरेशन चल रहा है, अब सबका फोकस इसी ओर है कि इस पूरे मामले में जल्द से जल्द जो है वो खबर सामने आए कि मजदूर सकुशल बाहर आ रहे हैं और हर किसी की उम्मीद इसी पर है।
बिल्कुल, इंतजार यही किया जा रहा है कि कब मजदूर बाहर आएंगे और ये हर किसी की इच्छाओं में अब शामिल हो गया है। अभी अभी आपने बातचीत की कुछ महिलाओं के साथ, दर्शकों को हमने दिखाया, जिसमें वो भी यही दुआ करते नजर आए कि जल्द से जल्द मजदूर और उनके परिवार वाले जो दुआ कर रहे हैं लगातार कि मजदूर बाहर आ जाएं। और कई लोगों से आपकी मुलाकात हुई होगी इस दौरान जब आप वहां पर रिपोर्टिंग कर रहे हैं, क्या कुछ कह रहे हैं लोग, क्योंकि हर किसी की दुआ में यही शामिल हो गया है अब कि मजदूर जल्द से जल्द बाहर आए।
देखते हैं उत्तराखंड का अगर इतिहास देखें या फिर प्राकृतिक आपदाओं को देखें तो ऐसा नहीं है कि उत्तराखंड में लोगों का फंसना या इस तरह की चीजें, इस तरह की चीजें पहले भी उत्तराखंड राज्य में हो चुकी हैं, तमाम चीजें हो चुकी हैं, लेकिन एक टनल के अंदर तेरह दिन से इकतालीस मजदूर फंसे हुए हैं। ये अब तक का सबसे बड़ा रेस्क्यू ऑपरेशन है इस तरीके का टनल के अंदर का, जिसमें इतने मजदूर फंसे हुए हैं और देश के नहीं बल्कि विदेशी एक्सपर्ट्स के साथ साथ अत्याधुनिक मशीनों को यहाँ पर लगाया गया है। बहुत ज्यादा आप समझिए कि गंभीरता इस बात पर है कि यहाँ पर कई राज्यों, केरला से, कर्नाटका से, महाराष्ट्र से, अलग अलग राज्यों से लगातार मशीनों के पहुंचने का सिलसिला जारी है। जब हम सिलक्यारा की टनल के रास्ते पर आते हैं तो आपको बताएं कि आधा से एक किलोमीटर तक वो रास्ते हैं कि बड़े बड़े ट्रक खड़े हुए हैं, कई कई बार वहां पर जाम तक लग जा रहा है और वो मशीनें को बड़े बड़े ट्रक से आई हुई हैं, तो उनको इन पहाड़ की जो छोटी सड़कें हैं या गलियां हैं या एरिया है वहां से निकलने तक में दिक्कत महसूस होती है। तो इसी से आप समझ सकते हैं कि वहां तक यहां तक मशीनें पहुंचाना भी अपने आप में चुनौती है। सड़क मार्ग से वो मशीनें यहां तक लाई जा रही हैं ताकि वर्टिकल हॉरिजॉन्टल जो ड्रिलिंग होनी है या आगे का जो प्लान बी, प्लान सी और प्लान डी बनाया गया है उसको लेकर के। लेकिन सबसे बड़ी खबर शीनम इस वक्त की यह है कि केंद्रीय मंत्री वीके सिंह टनल के अंदर हैं, भास्कर खुलबे भी वहां पर पहुंच गए हैं, उनके पास ये बड़ा अपडेट है और मजदूरों के साथ बातचीत यहां पर की है केंद्रीय मंत्री वीके सिंह ने।
ठीक है, ठीक है अनुपम, आप लगातार नजर बनाए रखिएगा, लगातार अपडेट हम आपसे लेते रहेंगे।
ये भी।
फिलहाल आपका बहुत शुक्रिया। तो एक तरफ तो पूरी मशीनरी, पूरा सिस्टम रेस्क्यू में जुटा है, तो।